Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो cbse बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structure and functions. और इस यूनिट का हम थर्ड चैप्टर, मतलब इस यूनिट का लास्ट चैप्टर कवर कर रहे हैं, जो कि है cell cycle and cell division. ये आपके ncert में चैप्टर नंबर 10 है और हम इसका multiple choice questions करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? Multiple choice questions. हमने इसकी पूरी थ्योरी कंप्लीट कर चुके हैं, ncert सोल्यूशन दो पार्ट में कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम कर रहे हैं multiple choice question, मतलब MCQs। तो आज मैं लेकर आई हूँ क्वेश्चन नंबर 1 टू क्वेश्चन नंबर 15 और नेक्स्ट जो सेशन होगा उसमें मैं लेकर आऊंगी क्वेश्चन नंबर 16 टू 30। राइट बेटा, तो आप सब रेडी हैं या नहीं, जल्दी बताइए MCQs करने के लिए। तो जल्दी सारे बच्चे अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए। अटेंडेंस कैसे लगाना है ये तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कैसे लगाना है अटेंडेंस। वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों, भाई बहनों और पड़ोसियों को, जिससे वो भी आपके साथ जुड़ सके और अच्छे से पढ़ाई कर सके। राइट, तो विदाउट एनी फर्दर डिले हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज का पहला क्वेश्चन है question number 1, meiosis in diploid organism results in. आपको कैसे सॉल्व करना है ये तो आपको पता है। 5 सेकेंड आपको मिलने वाले हैं और इस 5 सेकेंड में आपको अपना आंसर कमेंट करना है। राइट बेटा, तो उस कमेंट से मैं आपको बताऊंगी कि आप कितने बच्चों का कितना परसेंटेज आंसर जो है वो सही है। राइट, तो हम स्टार्ट करते हैं। आपके 5 सेकंड में आपको इसका करेक्ट आंसर टाइप करना है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन है meiosis in diploid organism results in. हम एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, हमारे अंदर मियोसिस का रिजल्ट क्या होता है? ऑप्शन ए है production of gametes, option B है reduction in the number of chromosomes, option C है introduction of variation and option D है ऑल ऑफ these. आपके 5 सेकेंड शुरू होते हैं अब। चलिए जल्दी बताइए। 5 4 3 2 1, टाइम अप, टाइम अप। बेटा देखिए, हमें किसका प्रोडक्शन करना है? गैमीट का। मतलब इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? गैमेटोजेनेसिस। क्या बोलते हैं बेटा?
गैमेटोजेनेसिस, राइट। गैमेटोजेनेसिस जो है एक प्रोसेस होती है जिसमें हम किसका फॉर्मेशन करते हैं, गैमीट का, मतलब स्पर्म और ओवम का, राइट बेटा। तो इसके लिए हमें क्या करानी पड़ेगी, कौन सा डिवीजन कराना पड़ेगा, जल्दी बताइए कौन सा डिवीजन कराना पड़ेगा? मियोसिस, मतलब पहला सही हो गया, राइट। दूसरा क्या है, reduction in the number of chromosomes. बेटा मियोसिस जो है इसे और हम क्या बोलते हैं, रिडक्शनल डिवीजन। क्या बोलते हैं, रिडक्शनल डिवीजन, क्योंकि ये क्या करता है बताइए, क्रोमोसोम का नंबर जो है सेल के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर रिड्यूस कर देता है। कितना कर देता है, हाफ। अगर 46 है तो 46 का हाफ कितना कर देगा, 23। तो बिल्कुल ये भी सही है। थर्ड बेटा intro, introduction of variation. Variation का मतलब क्या होता है, चेंज, राइट बेटा, क्या होता है, चेंज। तो बिल्कुल बेटा मियोसिस की वजह से क्या आते हैं, चेंज आते हैं। क्या आते हैं, चेंज। क्यों? क्योंकि मियोसिस जो होता है, मियोसिस वन में प्रोफेज वन के पैकाइटीन स्टेज में क्रॉसिंग ओवर होती है और उस क्रॉसिंग ओवर की वजह से एक नया कॉम्बिनेशन बनता है जिसे हम रिकॉम्बिनेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेंट। तो रिकॉम्बिनेंट किसका कारण है बताइए, रिकॉम्बिनेंट किसका कारण है, जल्दी बताइए। मियोसिस और रिकॉम्बिनेशन की वजह से क्या मिलते हैं हमें, वेरिएशंस मिलते हैं, और ये वेरिएशन जरूरी है किसके लिए, इवोल्यूशन के लिए। किसके लिए, इवोल्यूशन। मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, मियोसिस नहीं होती तो इवोल्यूशन भी नहीं होता। तो ये तीनों के तीनों पॉइंट किसको दर्शा रहे हैं बताइए, मियोसिस को, मतलब ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या है बेटा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, क्योंकि ये तीनों पॉइंट सही है, राइट बेटा। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कितने बच्चों का आंसर ऑप्शन डी था जल्दी बताइए, कितने बच्चों का आंसर था, है ना। ज्यादातर बच्चों का आंसर ऑप्शन डी ही होगा क्योंकि मुझे पता है मेरे बच्चे काफी ज्यादा होशियार हैं, राइट बेटा। चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लिया क्या आपने, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए तो चलते हैं, पहले उससे पहले आप अपना आंसर चेक कर लीजिए, है ना। कॉन्फिडेंट है सारे के सारे बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा question number two, and question number two बोल रहा है at which stage of meiosis does the genetic constitution of gamete is finally decided. Genetic constitution, हम बात करें एक गैमीट का अगर जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन हमें देखना है तो हम किस स्टेज पे उसको डिसाइड करेंगे कि हाँ एक गैमीट का जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन यही होने वाला है। तो बेटा जल्दी बताइए कब होगा वो, मेटाफेज वन पे होगा या एनाफेज वन पे होगा, मेटाफेज टू पर होगा या एनाफेज टू पर होगा, जल्दी बताइए। आपके पांच सेकंड शुरू होते हैं अब। Five, four, three, two, one, time up. देखिए बेटा अगर मैं जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूं तो पहले आता है मियोसिस वन, राइट। मियोसिस वन में पहले क्या आएगा, मियोसिस वन में भी क्या आएगा, प्रोफेज वन, मेटाफेज वन, राइट बेटा, anaphase one and telophase one, right बेटा। उसके बाद हमने देखा मियोसिस टू, क्या देखा? मियोसिस टू। मियोसिस टू में भी पहला क्या आएगा? Prophase two, metaphase two, anaphase two and telophase two, right बेटा। अब देखिए जितना भी काम होना था, ठीक है, रिकॉम्बिनेशन होना, राइट, बाइवेलेंट बनना, डायकाइनेसिस, ये सारी प्रोसेस हमारी इसी वाली स्टेज में हो जाती है। उसके बाद आते हैं सारे के सारे होमोलोगस क्रोमोसोम मेटाफेज वन में इक्वेटर पे आ जाते हैं। एनाफेज वन में सारे होमोलोगस क्रोमोसोम सेग्रीगेट हो जाते हैं। टीलोफेज में दो अलग-अलग न्यूक्लियस बन जाते हैं। फिर आती है इंटरकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस, फिर दो अलग-अलग सेल बन गए। फिर हम चलते हैं प्रोफेज टू की तरफ, सारे के सारे जो, अ, क्रोमोसोम है उनमें फिर से कंडेंसेशन होने लगता है। मेटाफेज टू में यहाँ पर सेट ऑफ क्रोमोसोम 23 क्रोमोसोम जो है इक्वेटर पे आ जाते हैं। एनाफेज टू में बेटा क्या होता है, ये जो क्रोमोसोम है इनकी सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होती है, इसके बाद कुछ नहीं होता। यहाँ पर डिसाइड हो जाता है जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ गैमीट्स। किसका बेटा? गैमीट का जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब क्या होगा बताइए? एनाफेज टू क्या होगा? एनाफेज टू, राइट बेटा। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके। तो फाइनल पूछा उन्होंने, finally decided, genetic constitution of gamete is finally decided. अब इसके बाद कोई चेंजेस नहीं होने वाले, तो एनाफेज टू ही क्या करेगा, फाइनली डिसाइड करेगा कि ये गैमीट का जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, राइट बेटा। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। तो हम आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन बी। कितने बच्चों का ऑप्शन बी करेक्ट आंसर था? सब थम्स अप कर दीजिए और अपने लिए खुद क्लैप कीजिए, राइट बेटा। चलिए, और जिन बच्चों का गलत हुआ कोई बात नहीं, आप सीख लीजिए, नेक्स्ट टाइम याद रखना, राइट बेटा। चलिए आगे बढ़े, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, and question number three है meiosis occur in organism during, ठीक है, मियोसिस कब होती है ऑर्गेनिज्म में, मियोसिस कब होती है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के दौरान, या both sexual and vegetative reproduction, या ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज, राइट। तो जल्दी से अपना कमेंट कर दीजिए आपका आंसर क्या है। चलिए जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए, मैं चेक करती हूँ सबका कि किस बच्चे का क्या आंसर आ रहा है, राइट। चलिए, तो इसलिए मेरे को कुछ कुछ नाम है ना अपने मुंह पर याद रहते कि हाँ इन बच्चों का आंसर आता है, ये एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, ये आंसर करते हैं, इसलिए मैं हमेशा चाहे वो लाइव हो चाहे रिकॉर्डेड हो, प्रीमियर हो, उसमें मैं बिल्कुल बोलती हूँ, राइट। चलिए तो स्टार्ट कीजिए जल्दी जल्दी, आपके पाँच सेकंड शुरू होते हैं अब। Five four three two one, time up, time up. बताइए क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान पर क्या होती है, मियोसिस, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान हमें क्या करना है, पहले गैमीट का फॉर्मेशन करना है, राइट। तो गैमेटोजेनेसिस के दौरान पर, किसके दौरान पर, गैमीट फॉर्मेशन या गैमीट फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, गैमेटोजेनेसिस, राइट। इस दौरान पर क्या होती है, मियोसिस। क्या होती है, मियोसिस, राइट। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है उसमें मियोसिस नहीं होती, राइट। वो तो वेजिटेटिव पार्ट जो है वो डिटैच होके एक पूरी बॉडी फॉर्म कर लेता है, उसमें मियोसिस नहीं होती। तो ऑप्शन ए जो है वो क्या हो जाएगा बेटा, करेक्ट आंसर। क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, राइट। चेक कर लिया सभी ने, सभी का यही आंसर था। बहुत बहुत इजी क्वेश्चन था, राइट। आई होप सभी से बन गया होगा, सभी का आंसर सही होगा। अगर किसी ने जल्दबाजी में गलत कर दिया है तो प्लीज याद रखिएगा, नेक्स्ट टाइम ये गलती मत करना, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ है, question number fourth and question number fourth है during anaphase one of meiosis. Anaphase one में, मियोसिस के एनाफेज वन में क्या होता है, जल्दी बताइए। ऑप्शन ए है होमोलोगस क्रोमोसोम्स का सेपरेशन होता है, ऑप्शन बी है नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, ऑप्शन सी है सिस्टर क्रोमैटिड्स क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, एंड ऑप्शन डी है non sister chromatids chromosome separate होते हैं। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए क्या आंसर होगा इसका, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी जल्दी। क्या आंसर आया आपके? पांच सेकेंड खत्म होने वाले हैं। Five, four, three, two, one, time up, time up. देखिए बेटा, मैंने क्या बोला था कि एनाफेज वन, इससे पहले वाले सेकंड क्वेश्चन में ही मैंने समझाया था, ठीक है, कि एनाफेज वन में क्या होता है, सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। किसका सेपरेशन होता है? होमोलोगस क्रोमोसोम का। तो होमोलोगस क्रोमोसोम क्या होते हैं? सेपरेट होते हैं। किस पर सेपरेट होते हैं जल्दी बताइए? एनाफेज वन में। नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट नहीं होते, राइट। सिस्टर क्रोमैटिड सेपरेट नहीं होती। सिस्टर क्रोमैटिड्स क्रोमोसोम सेपरेट कब होंगे बताइए जल्दी? ये तो कब होगा आपका, जल्दी बताइए। ये होगा एनाफेज टू में, राइट। तो ऑप्शन ए जो है वो क्या है? Correct answer, right. Option A क्या है? Correct answer. चलिए तो चेक कर लिया सारे बच्चों का यही आंसर था क्या, जल्दी बताइए। नेक्स्ट है बेटा, sorry I am really sorry, next question है question number fifth. Question number five क्या बोल रहा है बेटा? Mitosis is characterised by. Mitosis को कैसे कैरेक्टराइज करते हैं आप? ऑप्शन ए है रिडक्शन डिवीजन, ऑप्शन बी है इक्वेशनल डिवीजन, ऑप्शन सी है both reduction and equational division, and option D है Pairing of homologous chromosome. तो माइटोसिस इज कैरेक्टराइज्ड बाय, कैसे आप माइटोसिस को कैरेक्टराइज करते हैं बताइए जल्दी, क्या होगा इसका answer? Reductional division, equational division मतलब equal division, both reduction and equation, pairing of homologous chromosome. बताइए पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम तो नहीं होता है, है ना, ऐसा तो नहीं होता है। आपके पाँच सेकेंड खत्म हो रहे हैं, मैं तो आपको भटका रही हूँ, बस जल्दी जल्दी। Four three two one, time up, time up. चलिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देखिए बेटा माइटोसिस में रिडक्शन इक्वेशनल दोनों डिवीजन नहीं होते, ये तो मियोसिस में होता है। मियोसिस वन में होता है, जल्दी बताइए, मियोसिस वन में होता है रिडक्शन डिवीजन, राइट बेटा, मियोसिस वन में होता है रिडक्शन डिवीजन और मियोसिस टू में जो है बेटा वो क्या होता है, इक्वेशनल डिवीजन, राइट। तो अगर मियोसिस पूछते तो हम इसको बिल्कुल बोल देते कि हाँ ये सही है। यहाँ पर इक्वल डिवीजन होता है किसमें, माइटोसिस में। रिडक्शन डिवीजन किसमें होता है जल्दी बताइए, रिडक्शन डिवीजन होगा आपका मियोसिस में, किसमें, मियोसिस में, राइट। यहाँ पर इक्वल डिवीजन या इक्वेशनल डिवीजन किसमें होगा, माइटोसिस में, और उन्होंने माइटोसिस ही पूछा है, क्या पूछा है, माइटोसिस, राइट बेटा। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा बताइए, करेक्ट आंसर। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, फटाफट बिना किसी देरी के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट लिया बताइए, तो हम आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। चलिए तो चेक कर लीजिए ऑप्शन बी क्या है, करेक्ट आंसर है। ऑप्शन बी क्या है, करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, and question number six है a bivalent of meiosis one consist of. Okay, तो बाइवेलेंट जो स्ट्रक्चर होता है कब बनता है बताइए। मैंने क्या बोला था, जाइगोटीन स्टेज में जस्ट विजिबल होता है बाइवेलेंट, और पेकाइटीन में कंप्लीटली विजिबल होता है bivalent, right. Just visible zygotene, just zygotene, just zygotene. तो bivalent just visible in zygotene, completely visible in pachytene stage of prophase one, ठीक है। चलिए अब यहां पर बोला इन्होंने कि bivalent of meiosis one consist of, किसका बना होता है बाइवेलेंट स्ट्रक्चर, राइट। तो बेटा ये बाइवेलेंट स्ट्रक्चर जो है इसमें पहला ऑप्शन है टू क्रोमैटिड्स वन सेंट्रोमियर, दूसरा ऑप्शन है two chromatids two centromere, option C है four chromatid two centromere, and option D है फोर क्रोमैटिड्स फोर सेंट्रोमियर। बताइए बाइवेलेंट स्ट्रक्चर कैसे बना होता है। आपके पांच सेकेंड शुरू होते हैं अब, जल्दी जल्दी फटाफट। Five four three two one, time up. जल्दी बताइए क्या होता है बेटा। ये बाइवेलेंट स्ट्रक्चर जो होता है दो क्रोमोसोम से मिलकर बना होता है। किससे बना होता है? दो क्रोमोसोम से, राइट। तो ये एक क्रोमोसोम हो गया, ये दूसरा क्रोमोसोम हो गया, ओके, ये इसका क्रोमेटिड हो गया, ये इसका क्रोमेटिड हो गया, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं बाइवेलेंट। क्या बोलते हैं? बाइवेलेंट, राइट। ये बाइवेलेंट स्ट्रक्चर जो है इसमें आपको कितनी क्रोमेटिड दिख रही है? एक क्रोमेटिड, दूसरी येलो क्रोमेटिड, वन टू थ्री फोर, तो कितनी क्रोमेटिड दिखी? चार। कितने सेंट्रोमियर दिखे बताइए? सेंट्रोमियर कितने दिखे? वन टू, तो सेंट्रोमियर कितने दिखे? टू। ये दो क्या है? टू सेंट्रोमियर है और चार क्या है बेटा? क्रोमेटिड्स है। चार क्या है? क्रोमेटिड्स। फोर क्या है? क्रोमेटिड्स। यहां पर फोर क्या है बेटा? क्रोमेटिड्स। कितने हैं बताइए जल्दी, कितने सेंट्रोमियर है आपके? दो, और क्रोमेटिड्स कितनी है? चार। तो कहाँ दिख रहा है ऐसा ऑप्शन? हाँ, ऑप्शन सी जो है वो यही बोल रहा है कि कितनी क्रोमेटिड्स है बेटा? चार क्रोमेटिड्स है एंड दो सेंट्रोमियर है। इसको हमने क्या बोला? बाइवेलेंट या टेट्राड। बाइवेलेंट और टेट्राड, इसको हम क्या बोलेंगे? बाइवेलेंट और टेट्राड, बाइवेलेंट और टेट्राड, राइट बेटा। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। क्या आपने स्क्रीनशॉट लिया? जल्दी बताइए। तो आगे बढ़े, आगे बढ़े, बताइए। आप देखिए इसका आप आंसर चेक कर लीजिए। ऑप्शन सी क्या है? करेक्ट आंसर है। ऑप्शन सी क्या है? Correct answer. ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven बोल रहा है बेटा, cell which are not dividing are likely to be be at. चलिए, जो सेल डिवाइड नहीं करता वो किस फेज से बिलोंग करता है? G one naught, G one phase, G two phase, G naught phase या एस फेज? जल्दी बताइए किस फेज से बिलोंग करता है जहां पर cell which are not dividing. ठीक है, बताइए कौन सा फेज होता है ये? आपके पांच सेकंड शुरू होते हैं अब, जल्दी जल्दी जल्दी। Five four three two one, time up, time up. तो बेटा ये कौन सा फेज होता है? जी नॉट फेज। कौन सा फेज होता है? जी नॉट फेज, जिसे हम क्विसेंट फेज भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? क्विसेंट, क्विसेंट फेज। क्या बोलते हैं? Quiescent phase.
ठीक है, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कौन सा होगा? ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या होगा जल्दी बताइए, करेक्ट आंसर। ऑप्शन सी क्या होगा? करेक्ट आंसर, राइट। इतना समझ में आया या नहीं जल्दी बताइए। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने cell cycle के अंदर जी नॉट फेज को देखा है? नहीं। जी वन फेज देखा है, एस फेज देखा है, जी टू फेज देखा है इंटरफेज के अंदर, जी नॉट को नहीं देखा, राइट। जी नॉट में अगर सेल पहुंच गया मतलब वो cell division से बाहर है, राइट बेटा। चलिए तो एक बार चेक कर लीजिए, बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या है? करेक्ट आंसर, राइट बेटा। चलिए आगे बढ़े। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, एंड क्वेश्चन एट बोल रहा है which of the events listed below is not observed during mitosis. तो बेटा यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और इस चार ऑप्शन में से आपको फाइंड करना है कि कौन सा इवेंट माइटोसिस में नहीं होता। याद रखना माइटोसिस में नहीं होता। तो जल्दी, पहला है क्रोमेटिन कंडेंसेशन। क्या क्रोमेटिन कंडेंसेशन माइटोसिस में होता है? जल्दी बताइए। होता है तो किस फेज में होता है वो भी आपको लिखना है, राइट बेटा। आपको जब ये पता होगा क्यों नहीं है ये या क्यों है, कब होता है, तो बिल्कुल आपको क्वेश्चन कोई भी गलत नहीं कर सकता आपका, राइट। नेक्स्ट है movement of centriole to the opposite pole. Centriole का मूवमेंट अपोजिट पोल पे होता है, अगर होता है तो कब होता है। नेक्स्ट है appearance of chromosomes with two chromatids join together at the centromere. ठीक है, तो ऐसा कुछ होता है कि क्रोमोसोम जो है वो दो क्रोमैटिड के साथ ज्वाइन है कहाँ पर? सेंट्रोमियर पर। एंड ऑप्शन डी है क्रॉसिंग ओवर। जल्दी बताइए इसमें से कौन सा इवेंट माइटोसिस का नहीं है। आपके पांच सेकंड शुरू होते हैं अब। Five, four, three, two, one, time up, time up. जल्दी बताइए क्या होगा बेटा। क्रोमेटिन कंडेंसेशन होता है, बिल्कुल होता है। किस फेज में होता है? प्रोफेज में। किस में होता है? मैंने पढ़ाया था कि प्रोफेज में क्या होता है बेटा? Chromatin condensation, right. Movement of centrioles to the opposite pole, ये भी कब होता है? प्रोफेज में। ये भी कब होता है? प्रोफेज में। ओके, नेक्स्ट है appearance of chromosome with two chromatids join together at the centromere, ये भी बिल्कुल किसका पार्ट है? माइटोसिस का, राइट। तो ऐसा होता है माइटोसिस में, ऐसा क्रोमोसोम होता है कि नहीं कि एक सेंट्रोमियर से क्या जुड़े हो बेटा, जल्दी बताइए। ये क्या है? सेंट्रोमियर। ये क्या है? सेंट्रोमियर। और इस सेंट्रोमियर से क्या है? दो क्रोमैटिड्स जुड़ी हुई है। ऐसा देखा है या नहीं देखा, जल्दी बताइए। इस प्रकार से आपने क्रोमोसोम को देखा है कि नहीं देखा?
बताइए, ऐसा देखा है कि नहीं देखा? तो ये तो बिल्कुल देखा होगा, तो ऐसा तो है, दो क्रोमैटिड्स है ना, ये क्या है जल्दी बताइए, ट्रू क्रोमैटिड्स, ये क्या है टू सिस्टर क्रोमैटिड, एक ही क्रोमोसोम की क्रोमैटिड को हम क्या कहते हैं, सिस्टर क्रोमैटिड्स। और होमोलोगस क्रोमोसोम की क्रोमैटिड को हम क्या बोलते हैं, नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स। क्या कहते हैं बेटा, non sister chromatids, right. Crossing over बिल्कुल नहीं, क्रॉसिंग ओवर तो किसमें होता है जल्दी बताइए। क्रॉसिंग ओवर जो है मियोसिस वन के किसमें बेटा, मियोसिस वन के प्रोफेज वन के, प्रोफेज वन के पैकाइटीन स्टेज में होता है। किसमें होता है, पैकाइटीन स्टेज में, राइट। किसमें होता है, पैकाइटीन स्टेज में, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है जल्दी बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? तो इस, इसी बात पे जल्दी फटाफट बेटा वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी। आप देखिए बिल्कुल हमारा ऑप्शन डी क्या है, करेक्ट आंसर। उन्होंने पूछा था कौन सा इवेंट माइटोसिस का नहीं है, तीनों थे, एक नहीं था। अब है next question, question number ninth, and question number ninth है बेटा identify the wrong statements about meiosis. तो मियोसिस के लिए कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है? चलिए तो मियोसिस के लिए कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है हम देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है pairing of homologous chromosomes. Pairing of homologous chromosome क्या मियोसिस में होता है? ऑप्शन बी है four haploid cells are formed, क्या ये सही है? ऑप्शन सी है at the end of meiosis number of chromosomes are reduced to half. कैसा होता है कि मियोसिस में नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो है वो हाफ हो जाते हैं। एंड ऑप्शन डी है two cycles of DNA replication occur. क्या ऑप्शन डी करेक्ट है? जल्दी बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन क्या है गलत स्टेटमेंट है मियोसिस के लिए। आपका पाँच सेकेंड शुरू होते हैं अब। Five, four, three, two, one, time up, time up. जल्दी बताइए बेटा कौन सा आंसर करेक्ट होगा आपके हिसाब से, कौन सा आंसर है इसमें, कौन सा इनकरेक्ट है? करेक्ट तो तीन दिख रहे हैं मुझे, इनकरेक्ट बताइए इसमें से कौन सा है। आप सभी का आंसर आ गया, जल्दी बताइए। तो हम भी चलते हैं, हम भी एक्सप्लेनेशन दे देते हैं कौन सा सही है कौन सा नहीं है और क्या रीजन है, राइट। चलिए तो पहला है पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। बिल्कुल बेटा पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम होता है जिसे हम साइनेप्सिस कहते हैं। क्या बोलते हैं? साइनेप्सिस, राइट। और ये साइनेप्सिस जो है बेटा ये कब होती है बताइए? मियोसिस वन के प्रोफेज वन के कौन से फेज पर? जाइगोटीन पर, राइट।
कब होती है? जाइगोटीन। कब होती है बताइए? जाइगोटीन में क्या होती है? साइनेप्सिस। और ये किसका पार्ट है? प्रोफेज वन का, राइट। किसका है? प्रोफेज वन का, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है four haploid cells are formed, बिल्कुल बिल्कुल, ये तो क्या है? मियोसिस का रिजल्ट है, रिजल्ट ऑफ मियोसिस। ये क्या है बेटा? रिजल्ट ऑफ मियोसिस क्या है? फोर हैप्लॉइड सेल, बिल्कुल सही है ये भी। ओके, नेक्स्ट है at the end of meiosis number of chromosomes are reduced to half, बिल्कुल, इसीलिए तो इसको हम क्या बोलते हैं? रिडक्शनल डिवीजन, क्योंकि मियोसिस में क्या हो जाता है बताइए? क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है, इसे हम क्या कहते हैं? रिडक्शनल डिवीजन, है ना। इसी कारण से meiosis is also called, called reductional division. क्यों कहते हैं रिडक्शनल डिवीजन? क्योंकि number of chromosome reductional division क्यों कहते हैं ऐसा, जल्दी बताइए। Because, because number of chromosome, number of chromosome reduced to half, इसीलिए तो इसे हम क्या बोलते हैं? Reductional division. नेक्स्ट है two cycles of DNA replication. चाहे मियोसिस हो बेटा चाहे माइटोसिस हो, बताइए यहां पर डीएनए का रेप्लिकेशन सिर्फ एक ही बार होगा, इंटरकाइनेसिस स्टेज में डीएनए रेप्लिकेशन नहीं होता, तो ये पॉइंट गलत है। DNA replication occurs only one time, है ना, only occurs only one time, तो ये तो गलत हो गया, ठीक है। बताइए ये गलत है या नहीं? क्यों? क्योंकि यहां पर only replication of DNA, replication of DNA takes place in S phase of interphase. ये पॉइंट याद रखोगे। दूसरा पॉइंट जो याद रखना है आपको वो क्या रखना है जल्दी बताइए, वो क्या होगा जल्दी बताइए। दूसरा पॉइंट ये याद रखना है, during During interkinesis, during interkinesis, interkinesis replication of DNA does not take place. Replication of DNA does not take place, does not take place, right बेटा? तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, कौन सा होगा इसका ऑप्शन जल्दी बताइए। तो ऑप्शन डी क्या है, इनकरेक्ट वन, राइट? तो जल्दी से एक बार हम चेक कर लेते हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। चलिए तो चेक करिए क्या सही है ये। ले लिया बेटा स्क्रीनशॉट, देखिए कितने अच्छे से सॉल्व किया हमने एक क्वेश्चन को। इतना लिखना चाहिए एक क्वेश्चन में, तभी जाकर क्लियर होता है वो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10। तो क्वेश्चन नंबर 10 क्या है बेटा? Select the correct statement about जीवन। तो जीवन के बारे में हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। ओके, क्या दिक्कत है जल्दी बता देते हैं हम। आपके पास सेकंड शुरू होते हैं। चलो ओके ओके, सॉरी सॉरी, पहले मैं पढ़ देती हूँ, है ना, नहीं तो बोलोगे मैम आज आपने पढ़ा नहीं पहले। चलो, सेल इज मेटाबॉलिकली इनएक्टिव। इनका कहना है कि जीवन फेज में सेल मेटाबॉलिकली इनएक्टिव होते हैं, क्या ये सही है? ऑप्शन बी है DNA in the cell does not replicate. तो इनका कहना है डी, अ, जो डीएनए है वो जीवन फेज में रेप्लिकेट नहीं होता। ऑप्शन सी है it is not a phase of synthesis of macromolecules. इनका कहना है कि मैक्रोमोलिक्यूल की सिंथेसिस वाला फेज नहीं है। एंड ऑप्शन डी है सेल स्टॉप ग्रोइंग। इनका कहना है कि जीवन में आपका सेल ग्रो नहीं करता। जल्दी बताइए तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, याद रखना इसमें से हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। मतलब तीन ऑप्शन गलत है जीवन के बारे में, सिर्फ एक ही ऑप्शन सही है। तो आपके 5 सेकंड शुरू होते हैं अब। जल्दी बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। 5 4 3 2 1, टाइम अप, टाइम अप। जल्दी बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो देखिए बेटा, जीवन फेज में सेल जो है मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है, ना कि इनएक्टिव। तो ये तो गलत बोल रहे हैं, ये एक्टिव होता है। कैसा होता है? एक्टिव होता है। तो ये तो गलत हो गया, राइट। यहाँ पर in the cell, in the cell does not replicate, इसमें डीएनए रेप्लिकेट नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। कब होता है ये? तो एस फेज में होता है। तो ये पॉइंट सही लग रहा है मुझे, राइट। ऊपर वाला तो गलत बोल दिया, इसमें इन्होंने बोला कि डज नॉट रेप्लिकेट, सही पॉइंट है ना। जीवन में कहाँ डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, वो तो एस फेज में होता है, राइट बेटा। सी ऑप्शन भी देख लेते हैं। इनका कहना है it is not Phase of synthesis of macromolecule. Ma'am macromolecule क्या होता है? अरे भाई protein, nucleic acid, right, carbohydrate, इसको हम क्या बोल रहे हैं? मैक्रोमोलिक्यूल। तो क्या इसमें मैक्रोमोलिक्यूल का फॉर्मेशन नहीं होता, सिंथेसिस नहीं होती? बिल्कुल होती है। जी जो D one, G one phase है, इसमें क्या होता है बताइए, क्या होता है? प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। किसकी? प्रोटीन की सिंथेसिस होती है जो कि डीएनए रेप्लिकेशन में रिक्वायर होते हैं, राइट। तो यहां पर क्या होती है? Synthesis of protein, synthesis of protein for DNA replication. और क्या होता है? और ये प्रोटीन क्या होते हैं? एंजाइम्स, राइट। और क्या होता है बेटा इस फेज में? और क्या होता है? एक और चीज होती है duplication of maximum cell organelle. तो ये पॉइंट तो गलत बोल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है स्टॉप ग्रोइंग। बेटा मैंने बोला था इसे गैप, जीवन को गैप फेज और ग्रोथ फेज कहते हैं। बिल्कुल इसको हम और क्या कहते हैं? Growth phase. क्यों? क्योंकि यहां पर क्या होता है बताइए, सेल की ग्रोथ होती है जी वन और जी टू में। मैक्सिमम साइटोप्लाज्मिक ग्रोथ जो है वो किस फेज में देखने को मिलती है? जी टू फेज में, बट ग्रोथ दोनों में होती है। तो ये तो गलत बोल दिया इन्होंने, राइट। तो एक ही ऑप्शन मेरे को करेक्ट दिख रहा है जो कि है आपका ऑप्शन बी। क्या है बेटा? Option B, right. तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार चेक कर लीजिए आंसर सही है या नहीं। हाँ बिल्कुल करेक्ट है, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट लिया? तो हम आगे बढ़ जाते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आज का question number 11 and question number 11 बोल रहा है cells in G naught phase. G naught phase में जो सेल्स होते हैं, ठीक है, उनका क्या फंक्शन क्या है? Terminate the cell cycle, cell cycle को टर्मिनेट कर देते हैं, एग्जिट the cell cycle या एंटर the cell cycle या सस्पेंडेड the cell cycle. क्या ऑप्शन है यहाँ पर जल्दी बताइए। Option A, option B, option C और ऑप्शन डी। जल्दी बताइए। ऑप्शन ए बोल रहा है terminate the cell cycle, option B कहता है exit the cell cycle, option C कहता है enter the cell cycle and option D कहता है suspended the cell cycle, right. जल्दी बताइए, आपके पांच सेकंड शुरू होते हैं अब। Five, four, three, two, one, time up. तो मैंने आपको अभी बताया था जी नॉट फेज को और हम क्या बोलते हैं, क्विसेंट स्टेज या क्विसेंट फेज। इसमें क्या होता है बेटा, ये इसमें सेल जो है बेटा वो cell cycle को एग्जिट कर देता है। क्या कर देता है? एग्जिट कर देता है, वो cell cycle में नहीं रहता, राइट बेटा। चलिए बताइए, तो ऐसे कौन से सेल है जो परमानेंटली जी नॉट फेज में रहते हैं? कार्डियक सेल, हार्ट के सेल, न्यूरॉन सेल और कहीं ना कहीं स्केलेटल मसल सेल, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। कुछ सेल ऐसे होते हैं जो टेम्पररी वहां रहते हैं, कंडीशनल होते हैं। वो वो क्या होते हैं, जब कंडीशन होती है, जब बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है, ओकेशनली वो क्या करते हैं, डिवाइड शो करते हैं। मतलब जी नॉट को छोड़ के वो कहाँ पर आ जाते हैं, cell cycle में, राइट बेटा। जैसे कि liver cell, pancreatic cell, kidney के सेल। वहीं पर मैं बात करूं, एक ऐसे सेल होते हैं जो कि कभी भी जी नॉट फेज में नहीं आते, उन सेल को हम लेबाइल सेल कहते हैं। जैसे कि स्किन के सेल जो कि हमेशा डिवाइड करते हैं, डिवीजन शो करते हैं, जीआईटी के सेल, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के सेल, राइट, वो कभी भी जी नॉट फेज में नहीं जाते। इतना क्लियर हुआ? जल्दी बताइए। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा question number 12, and question number 12 है what happens to a cell after M phase of cell cycle. अच्छा, इनका कहना है सेल के साथ क्या होता है, ठीक है, जब वो एम फेज में, after M phase of cell cycle, M phase के बाद, चलिए तो न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक इंडेक्स डिक्रीज होता है। क्या बोल रहे हैं बेटा ये कि न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक इंडेक्स जो है वो डिक्रीज होता है या इंक्रीज होता है, बताइए। आफ्टर एम फेज की बात कर रहे हैं, राइट। डिक्रीज होता है, इंक्रीज होता है, या न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक इंडेक्स फ्लक्चुएट करता है, या न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक इंडेक्स जो है रिमेन कांस्टेंट, बताइए क्या होगा इसका आंसर। आपके 5 सेकेंड शुरू होते हैं अब। 5 4 3 2 1, टाइम अप, टाइम अप, आपका समय समाप्त हुआ। बताइए बेटा इसका क्या आंसर होगा। देखिए यहां पर क्या हो जाता है, साइटोप्लाज्म का अमाउंट क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तभी तो cell division होता है, राइट। कब? जब न्यूक्लियस का कंट्रोल साइटोप्लाज्म में अच्छे से नहीं होता तब क्या होता है, cell division, राइट बेटा। जब न्यूक्लियोप्ला जो न्यूक्लियस है वो साइटोप्लाज्म पे अपना कंट्रोल शो नहीं कर पाता अच्छे से, तो क्या होता है, cell division होता है, राइट। तो यहाँ पर न्यूक्लियो साइटोप्लाज्मिक इंडेक्स क्या होता है, डिक्रीज होता है। क्या होता है, डिक्रीज होता है, राइट बेटा। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, जल्दी बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। ले लिया, आगे बढ़े।
चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 बोल रहा है the check point in cell cycle plays important role in repairing of DNA damage, apoptosis initiation, assessing DNA damage and option D है none of these. Check point बेटा जो है वो क्या करते हैं, रिपेयरिंग करते हैं डीएनए की। मैं बात करती हूँ cell cycle में तीन चेक पॉइंट्स होते हैं, मैंने पढ़ाया। कौन सा पहला, कौन सा चेक पॉइंट होगा? जी वन चेक पॉइंट, राइट। कौन सा होगा? जी वन चेक पॉइंट, जिसे हम बोलते हैं pre replication check point, right. दूसरा चेक पॉइंट होता है G to M check point. कौन सा होता है जल्दी बताइए? G to M check point. और थर्ड चेक पॉइंट होता है हमारा कौन सा? Metaphase anaphase check point, right. तो जल्दी बताइए कौन सा चेक पॉइंट ये है, बताइए। चेक पॉइंट में होता क्या है? रिपेयरिंग ऑफ डीएनए होता है, एपोप्टोसिस होता है, असेसिंग डीएनए डैमेज होता है, या नन ऑफ दीज। आपके पांच सेकंड शुरू होते हैं अब, जल्दी। Five, four, three, two, one, time up, time up. जल्दी बताइए बेटा, यहाँ रिपेयरिंग नहीं होती डीएनए की, एपोप्टोसिस इनिशिएशन नहीं होता, असेसिंग होती है डीएनए डैमेज की। क्या होती है? डीएनए डैमेज की असेसिंग होती है, राइट। एक बार चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सही है, राइट, बिल्कुल सही है। तो आपका स्क्रीनशॉट हो गया कि नहीं हुआ, जल्दी बताइए। स्क्रीनशॉट ले लिया आपने? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 है बेटा, when cell has stalled DNA replication fork, which checkpoint should be predominantly activate? चलिए तो इनका कहना है कि जब when cell has stalled DNA replication fork, which checkpoint should be predominantly activate? कौन सा चेक पॉइंट एक्टिवेट होगा? G1S check point, G2M, M या both G2M and M check point? जल्दी बताइए क्या आंसर होगा इसका, जल्दी फटाफट बेटा आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी। क्या कराएंगे बताइए, क्या कराएंगे हम चेक पॉइंट पे, जल्दी बताइए कौन सा चेक पॉइंट यहाँ पर एक्टिवेट होगा। चलिए जल्दी जल्दी फटाफट, सबका आंसर आ गया क्या? Five, four, three, two, one, time up, time up.
चलिए तो समय समाप्त हो गया आपका। क्या आंसर होगा? Option B, G to M check point क्या होगा बेटा? एक्टिवेट होगा। कौन सा? G to M check point. ये सेकंड चेक पॉइंट होता है, तो ये क्या हो जाएगा? एक्टिवेट, राइट। पहला चेक पॉइंट क्या था? जी वन चेक पॉइंट, जिसपे हमने देखा था कि भाई जो प्रोटीन्स बने हैं डीएनए रेप्लिकेशन के लिए वो सही है या नहीं, राइट। चलिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? जल्दी बताइए तो हम आगे बढ़ते हैं। ओके ओके, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 एंड क्वेश्चन नंबर 15 है an example of mutagen is. बेटा म्यूटाजन्स क्या होते हैं? म्यूटाजन, तो देखिए मैं म्यूटाजन को ब्रेक करती हूँ दो में, किसमें? म्यूटाजन को ब्रेक करती हूँ दो में, राइट। पहला है म्यूटा, म्यूटा का मतलब है यहाँ पर माइटोसिस, जन का मतलब है जेनरेटिंग, ठीक है। ऐसे केमिकल जो माइटोसिस को क्या कर रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं, उसको क्या कर रहे हैं, इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, प्रोसेस को करा रहे हैं। कौन कौन से होते हैं म्यूटाजेंस? जल्दी बताइए म्यूटाजेंस कौन कौन से होंगे यहाँ पर, जल्दी जल्दी जल्दी। ऑक्सिन कौन हो जाएगा? जो आपके प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स होते हैं, ऑक्सिन, जिबरलिन, राइट, साइटोकाइनिन, कौन? साइटोकाइनिन, और क्या हो जाएगा आपका? इथाइलिन। ये क्या होते हैं बेटा बताइए, ये क्या होते हैं हमारे म्यूटाजेंस, क्या होते हैं? म्यूटाजेंस, राइट बेटा। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, राइट। माइटोटिक पॉइजन, जो पॉइजन्स होते हैं वो कौन हो जाएंगे जल्दी बताइए? मस्टर्ड गैस, है ना, कॉल्जीसीन, ये क्या है? माइटोटिक पॉइजन्स है, याद रखना। तो यहाँ पर क्या है इसका आंसर, क्या है म्यूटाजन का, जल्दी बताइए। Option A cytokinin, option A cytokinin, right. तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? जल्दी बताइए, क्या स्क्रीनशॉट ले लिया है आपने? तो एक बार चेक कर लीजिए बिल्कुल, ठीक है, चेक कर लिया आपने, ओके। चलिए ये तीन तो कार्बोहाइड्रेट है, चलिए आगे बढ़े।
तो यहीं पर हम ख़त्म करते हैं एमसीक्यूज़ का question number one to fifteen. I hope आपको हर एक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई कॉन्सेप्ट आपको नहीं बनता था तो मैंने हर एक ऑप्शन के थ्रू आपको कॉन्सेप्ट भी समझाने की कोशिश की। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी, जल्दी फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे डेली बेसिस पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, डेली बेसिस पर आप recorded videos as well as live session attend कर सके। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे ऑफिशियल पेज पर। तो पेज को फॉलो करने के लिए आपको सिंपली गूगल या क्रोम पर जाना है एंड वहाँ टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे तो आपको इस टाइप का एक पेज ओपन होगा। इस पेज में kindergarten to class twelfth class तक के लिए आपको कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी। स्पेशली इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट मिलने वाली है, जैसे कि science stream, commerce stream and humanity stream. इस प्लेलिस्ट में आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली है, तो यहाँ पर आपको ncert की पूरी थ्योरी, एडवांस थ्योरी जो कि आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ज़रूरी है, उसके अलावा आपको क्या चीज़ें मिलने वाली है, आपको ncert solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice question, इतना सब कुछ आपको यहाँ पर हम प्लेलिस्ट में अवेलेबल कर रहे हैं, जिससे आपको इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। सारा आप यहीं से करो। हर एक चैप्टर के अंदर आपको जो जो चीज़ रिक्वायर्ड है, जो जो चीज़ करनी चाहिए, वो सारी की चीज़ें आप यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में मिलने वाली है, जिसके आपका हर एक चैप्टर, हर एक टॉपिक, हर एक सब्जेक्ट स्ट्रांग हो जाए और आपका किसी भी प्रकार में कोई भी परेशानी फेस नहीं करनी पड़े, जिससे आपकी स्टडी काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट बनने वाली है, राइट। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com, और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं Magnet Brains के टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के दो चैनल हैं, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे सारे कोर्सेज आपको हिंदी में अवेलेबल रहेंगे, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे सारे कोर्सेज आपको इंग्लिश में अवेलेबल रहने वाले हैं। अब इन दोनों चैनल की मैं बात करूं तो हिंदी मीडियम चैनल पे आपको six class to twelfth class तक के सारे कोर्सेज अवेलेबल होने वाले हैं। वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पर किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ के सारे कोर्सेस अवेलेबल है, राइट। अब बात करते हैं कि इन दोनों चैनल पे कौन-कौन से कोर्सेस अवेलेबल है। तो यहाँ पर आपको cbse बोर्ड की प्रिपरेशन कराई जाती है। किसकी? cbse बोर्ड की। क्या सिर्फ cbse बोर्ड की प्रिपरेशन कराई जाती है? क्या Magnet Brains का प्लेटफॉर्म स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains cbse बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course and spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में प्रोवाइड कराता है। जी हाँ, मैंने यही कहा और आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।